Hey guys, welcome back in another video. दोस्तों मैं हूं अनीश, आप देख रहे हैं इंटरेस्टिंग चैनल Desihifitech। दोस्तों आज की इस नई वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप 2022 के अंदर Lpnt wallet को Reset kaise kre सकते हो। दोस्तों जो पिछला प्रोसेस था वो कुछ अलग था और जो दो हज़ार बाईस का जो प्रोसेस है वो दोस्तों बिल्कुल अलग है। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखना मत भूलना। दोस्तों कुछ लोगों को ये लग रहा है कि वो Reset का ऑप्शन यूज़ करेंगे तो उनकी जीमेल आईडी के ऊपर सेटअप की और QR Code मेल पर आ जाएगा, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, वही आपको फॉलो करना है तो डेफिनेटली आपका QR Code और जो आपकी सेटअप की है वो आपको यहाँ पर वापस मिल जाएगी। अगर दोस्तों अगर आपने हमारा Telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो आप चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और अगर आपने हमारी अदर्स वीडियो नहीं देखी है जिनमें मैंने आपको बहुत ही यूज़फुल इन्फॉर्मेशन दी है, उनका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप जाके चेक कर सकते हो। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस नई वीडियो को। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको जैसे कि पता होगा कि आपको सबसे पहले वाले ऑप्शन में अपनी एक मेल आईडी फिल करनी है जो आप Reset करना चाहते हो जिसका अकाउंट। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड फिल करना है। जैसे आप ये दोनों चीज़ कर लेते तो उसके बाद आपका आता है एक ऑप्शन साइन इन का, तो आपको करना है सिंपली साइन इन। जैसे ही आप साइन इन करते हैं तो आपको यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से ये ऑप्शन शो करेगा। अब यहाँ पर देखिए ये ऑथेंटिकेशन का सिक्स डिजिट कोड फिल करने के लिए बोल रहा है। अब हमारे पास सिक्स डिजिट कोड है नहीं, हमें चाहिए गूगल ऑथेंटिकेशन के लिए एक सेटअप की और एक QR Code. अगर इनमें से कोई एक है तो हम सिक्स डिजिट कोड को यहाँ पर फिल कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास तो है ही नहीं, हमें तो Reset करना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एक Reset का ऑप्शन दिया जाता है, तो Reset वाले ऑप्शन पर आपको करना है क्लिक। उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए सब फर्स्ट ऑप्शन आपको दिया जाता है। तो फर्स्ट ऑप्शन में दोस्तों आपको यहाँ पर एंटर फुल नेम, जो आपका Lpnt account आपने क्रिएट किया था और उस टाइम आपने एक अपना नेम फिल किया था, जैसे कि मेरा नेम अनीश है तो मैंने अनीश फिल किया था, तो आपने जो भी फिल किया हो तो आपको फर्स्ट ऑप्शन में फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सेकंड में आपको यहाँ पर ये सेम रहने देना है इसको जैसे भी है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक मैसेज, यहाँ पर मैसेज में क्या क्या इन्फॉर्मेशन डालनी है वो देख लीजिए। आपको देखिए यहाँ पर रीज़न डालना है कि आपका आ, क्या प्रॉब्लम है और आपको क्या चाहिए। तो इसमें आपको जो भी आपको लैंग्वेज सूटेबल लगती है तो आप उस हिसाब से आप इस मैसेज में इंफॉर्मेशन फिल कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर एक सबमिट वाला ऑप्शन मिलेगा, तो आपको करना है सबमिट। अब जैसे ही आप ये प्रोसेस पूरा करते हैं तो आपकी जो रजिस्टर्ड मेल आईडी होगी उसके ऊपर एक Lpnt technical team की सेवन डेज़ के अंदर अंदर आपको एक मेल आएगी। वो मेल मैं आपको अभी दिखा देता हूँ।
दोस्तों देखिए मैंने अपनी यहाँ पर मेल आईडी ओपन कर लिया। तो दोस्तों आपको कुछ इस तरह से एक मेल आएगी टेक्निकल टीम से। तो इसमें क्या लिखा है मैं आपको बता देता हूँ। इसमें देखिए, इसमें ये लिखा है कि डियर सर और मैम, अगर आप अपना Reset करना चाहते हो गूगल ऑथेंटिकेटर तो आपको अपने सीनियर और कोर टीम से कांटेक्ट करना पड़ेगा। अब देखिए जिन्होंने आपको LPN token में ज्वाइन कराया था, आपको क्या करना है कि उनसे कांटेक्ट करना है और उनको ये स्क्रीनशॉट सेंड कर देना है और अपने डिटेल्स उनको फिल करके दे देनी है। तो वो क्या करेंगे कि वो टेक्निकल टीम से कांटेक्ट करेंगे। तो जैसे ही उनकी जो इन्फॉर्मेशन मैच होती है एक साथ, तो वो आपको क्या करेंगे कि Reset का एक ऑप्शन दे देंगे, जिससे कि आप अपना गूगल ऑथेंटिकेटर की और आपको QR Code वापस मिल जाएगा। अब फर्दर आपको देखिए इस मेल के बाद एक और मेल आएगी, वो मेल कैसी होगी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों मैं अपने मेल पर आ चुका हूं। तो आपको देखिए यहाँ पर एक इस तरह से मेल आएगी, your Google authentication request has been approve successful. जैसे ही आपको ये मेल आती है तो आपको क्या करना है, अपना वॉलेट ओपन करना है और वॉलेट ओपन करने के बाद अपना यूज़र नेम और पासवर्ड के साथ उसको स्टार्ट करना है। जैसे आप उसको स्टार्ट करोगे तो आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर एक QR Code शो करेगा। तो आपको उस QR Code का स्क्रीनशॉट सिंपल लेके रख लेना है कहीं सिक्योर जगह पे, और सेटअप की भी आप कहीं पेज पर नोट डाउन करके रख सकते हैं। तो टोटली दोस्तों ये प्रोसेस रहने वाला है 2022 के अंदर कि आप अपना Reset कैसे कर सकते हो वॉलेट को। आशा करता हूं कि दोस्तों आपको वीडियो अगर अच्छी लगे, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो दोस्तों मिलते हैं एक और शानदार वीडियो के साथ।